नमस्कार दोस्तों, बाबू भैया वाले क्लास में एक बार पुनः आपका स्वागत है। और आज के वीडियो में हम लोग करेंगे Practice set 38 यूपी पेट के लिए इंडियन POLITY यानी भारतीय राजव्यवस्था। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, भारत का प्रधानमंत्री किसके प्रति जवाबदेह है? भारत का प्रधानमंत्री किसके प्रति जवाबदेह है? ऑप्शन ए देखिएगा मंत्रिमंडल के, ऑप्शन बी राष्ट्रपति के, ऑप्शन सी लोकसभा के और ऑप्शन डी बाबू भैया राज्यसभा के। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी भारत का प्रधानमंत्री लोकसभा के प्रति जवाबदेह है। और याद रखिएगा भारतीय संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर एक, पचहत्तर एक के अनुसार, पचहत्तर एक के अनुसार प्रधानमंत्री का नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। और प्रधानमंत्री किस सदन का नेता होता है? तो प्रधानमंत्री निम्न सदन का नेता होता है। प्रधानमंत्री निम्न सदन का नेता होता है। निम्न सदन मतलब लोकसभा और उच्च सदन मतलब राज्यसभा। और अनुच्छेद पचहत्तर तीन के अनुसार सामूहिक मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर आपका टू है, क्वेश्चन टू है, संसद सदस्य बनने हेतु न्यूनतम आयु क्या है? संसद सदस्य बनने हेतु न्यूनतम आयु क्या है? ऑप्शन ए देखिएगा अट्ठारह वर्ष, ऑप्शन बी इक्कीस वर्ष, ऑप्शन सी पच्चीस वर्ष और ऑप्शन डी तीस वर्ष। तो इसका राइट क्या होगा, इसका राइट आंसर क्या होगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर आप जानते होंगे तो। फिलहाल यहाँ पे हम बताते हैं आपको, संसद सदस्य बनने की न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष है और आपको पता होगा लोकसभा और दूसरा क्या है राज्यसभा। लोकसभा और राज्यसभा। लोकसभा क्या है निम्न सदन है और राज्यसभा क्या है तो उच्च सदन है। और लोकसभा में लोकसभा की सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या चाहिए तो पच्चीस वर्ष चाहिए और राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए आपको न्यूनतम आयु तीस वर्ष होनी चाहिए। तो दोनों क्वेश्चन पे आप अलर्ट रहिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की उम्र क्या है? की है दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की उम्र क्या है? ऑप्शन ए देखिएगा साठ वर्ष, ऑप्शन बी बासठ वर्ष, ऑप्शन सी पैंसठ वर्ष और ऑप्शन डी सत्तर वर्ष। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी, यानी सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ वर्ष है। और अनुच्छेद एक सौ चौबीस दो के अनुसार, अनुच्छेद एक सौ चौबीस दो के अनुसार उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश पैंतीस सॉरी पैंसठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर बना रहता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ।
क्वेश्चन नंबर चार देखिएगा जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, बस बड़ा देखकर इसको घबराइएगा नहीं, पढ़ेंगे तो एकदम आपको आसान लगेगा। क्वेश्चन नंबर चार है आपका, हमारे संविधान के अनुसार राज्यसभा का कार्यकाल। ऑप्शन ए देखिए, हमारे संविधान के अनुसार, थोड़ा छोटा कर देते हैं दोस्तों, हम्म, हम्म, अब देखिए, हमारे संविधान के अनुसार राज्यसभा का कार्यकाल, और ऑप्शन ए है दो वर्ष में एक बार समाप्त हो जाता है, ऑप्शन बी प्रत्येक पाँच वर्ष में समाप्त हो जाता है, ऑप्शन सी प्रत्येक छः वर्ष में समाप्त हो जाता है, और ऑप्शन डी समाप्त होने का विषय नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी समाप्त होने का क्या है तो विषय नहीं है। और राज्यसभा क्या है दोस्तों? एक अस्थायी सदन है। राज्यसभा एक क्या है? राज्यसभा एक अस्थायी सदन है। इसका विघटन दोस्तों नहीं होता है और इसके एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष की समाप्ति पर क्या हो जाते हैं तो सेवानिवृत्त हो जाते हैं। और राज्यसभा के सदनों राज, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है तो छः वर्ष का होता है, भूलिएगा नहीं। और लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है तो पाँच वर्ष का होता है। यही माइन्यूट छोटा छोटा अंतर आप जानते रहेंगे तो आपका एग्जाम आसानी से निकल जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, भारत में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम राजस्थान और उसके बाद से दिया डॉट डॉट डॉट, उसके बाद से फिर दिया में आरंभ की गई थी। आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारत में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम राजस्थान में, उसके बाद से दूसरे नंबर पर किस राज्य में प्रारंभ की गई या आरंभ की गई। ऑप्शन ए देखिएगा हरियाणा में, ऑप्शन बी गुजरात में, ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश में और ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बाबू भैया आपका? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी आंध्र प्रदेश। यानी भारत में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम राजस्थान में और आंध्र प्रदेश में आरंभ की गई थी। और याद रखिएगा दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले में सर्वप्रथम पंचायती राज व्यवस्था का श्री गणेश किया गया या शुभ आरंभ किया गया था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, भारत के प्रधानमंत्री मुख्य हैं। भारत के प्रधानमंत्री मुख्य हैं। ऑप्शन ए देखिएगा राज्य सरकार के, ऑप्शन बी केंद्रीय सरकार के, ऑप्शन सी राज्य तथा केंद्रीय सरकार दोनों के, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी भारत के प्रधानमंत्री केंद्रीय सरकार के प्रमुख हैं और राज्य सरकार का प्रमुख कौन होता है तो मुख्यमंत्री होता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति दी गई है? निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति दी गई है? ऑप्शन ए देखिएगा संसद को, ऑप्शन बी राष्ट्रपति को, ऑप्शन सी सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय को, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, यानी सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय को मौलिक अधिकारों को लागू करने की क्या दी गई है? तो शक्ति दी गई है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट के तरफ। क्वेश्चन नंबर एट है आपका, किस समिति के सिफारिश पर भारत में पंचायती राज की स्थापना की गई और उसका अध्यक्ष कौन था? किस समिति के सिफारिश पर भारत में पंचायती राज की स्थापना की गई और उसका अध्यक्ष कौन था? ऑप्शन ए देखिएगा Ashok Mehta, option B Balwant Rai Mehta, option C Jivraj Mehta और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बाबू भैया आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी बलवंत राय मेहता समिति के सिफारिश पर भारत में पंचायती राज व्यवस्था की स्थापना की गई। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, संविधान के तिहत्तरवें संशोधन का संबंध किससे है? संविधान के तिहत्तरवें संशोधन का संबंध किससे है? ऑप्शन ए देखिएगा नगर पालिका निगम से, ऑप्शन बी मकान का किराया अधिनियम से, ऑप्शन सी पंचायती राज अधिनियम से और ऑप्शन डी संसदों के वेतन एवं भत्ते से। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? संविधान के तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायती राज अधिनियम से क्या है? तो संबंधित है। ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके लिए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस के तरफ। क्वेश्चन नंबर दस है आपका, निम्नलिखित में से कौन लगातार दो बार राष्ट्रपति रहे थे? निम्नलिखित में से कौन लगातार दो बार राष्ट्रपति रहे थे? माफ करिएगा, यहाँ पे राष्ट्रपति है, राष्ट्रपति रहे थे। ऑप्शन ए देखिएगा doctor Rajendra Prasad, option B doctor A doctor M Radhakrishnan, option C doctor Zakir Hussain और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बाबू भैया आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद लगातार दो बार राष्ट्रपति रहे थे। कब से कब से कब से कब तक? 1950 से लेकर के 1960 तक। तो कैसा लगा मेरा आज का क्वेश्चन कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। इसलिए आपके एक कमेंट से दोस्तों हमें काफ़ी सारा मोटिवेशन मिलता है। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।